नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका feedback है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civil.
अठारह के विद्रोह को एक क्वेश्चन के फॉर्म में देखेंगे। हम देखेंगे ऐसे कौन-कौन से कारण थे जिन्होंने अठारह के विद्रोह को जन्म दिया। इसके साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे कि किस एरिया में कौन से लीडर ने इस पूरे revolt को लीड किया था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन के फॉर्म में इस पूरे टॉपिक को कवर करते हैं। हमारा क्वेश्चन कह रहा है, what were the major causes of the revolt of 1857, mention prominent leaders of the revolt. अठारह के विद्रोह के प्रमुख कारण क्या थे? विद्रोह के प्रमुख नेताओं का उल्लेख कीजिए। तो हम बताएंगे कि अठारह का विद्रोह कोई रातों रात नहीं हुआ था। कई वर्षों तक बहुत सारे कारण बनते गए, ढेर होते गए और उसके बाद अट्ठा-, 10 मई अठारह सौ सत्तावन को विद्रोह का रूप ले लिया। तो यहाँ पे अठारह सौ सत्तावन होगा, सत्तासी नहीं। 10 मई अठारह सौ सत्तावन को विद्रोह का रूप ले लिया। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रमुख कारणों को निम्न अनुसार वर्गीकृत किया जा सकता है। तो अलग-अलग सेक्टर्स में कारण बने, कुछ इकोनॉमिक कारण बने, कुछ पॉलिटिकल कारण बने, कुछ कारण बने सेना के अंदर, इसके साथ ही साथ कुछ सोशो रिलीजियस कारण बने जो हस्तक्षेप करने लगे थे अंग्रेज इंडिया के रिलीजियस मैटर्स में, सोशल मैटर्स में। तो अलग-अलग सेक्टर्स में अलग-अलग कारण बने जिन्हें हम वन बाय वन देखेंगे आगे। हम शुरुआत करते हैं इकोनॉमिक कारणों से, यानी आर्थिक कारणों से। तो ब्रिटिशर्स की इकोनॉमिक पॉलिसीज़ ऐसी थी कि उन्होंने इंडिया को एक गरीब कंट्री बना दिया था। आपने पढ़ा होगा गुप्त काल के समय में इंडिया को सोने की चिड़िया कहा जाता था। उसके बाद मुगल रूल के टाइम पे भी इंडिया बहुत अच्छे से फ्लरिश कर रहा था, इंडिया की इकॉनमी अच्छी हुआ करती थी। इवन जो लेटर मुगल्स आते हैं औरंगजेब के बाद, उनके टाइम पे भी इंडिया की इकोनॉमिक हालत उतनी खस्ता नहीं हुई थी जितनी कि तब हो गई जब इकोनॉमी का पूरा कंट्रोल ब्रिटिशर्स के हाथ में आ गया। उन्होंने क्या किया कि इंडिया को पहले एक गरीब देश बनाया, उसके बाद फिर इंडिया का व्यापार ख़त्म करा। व्यापार ख़त्म करने के बाद अपना माल यहाँ पे ला करके श-, अ, बेचना शुरू कर दिया। उसके बाद फिर उन्होंने एक मिडिल क्लास बनाया। मिडिल क्लास ब्रिटिशर्स के लिए लॉयल हुआ करता था। मिडिल क्लास को इन्होंने अपने लिए एक लॉयल वर्ग बनाया। इस तरीके की इन्होंने इकोनॉमिक पॉलिसीज़ बनाई कि जिससे इनका कॉमर्शियल इंटरेस्ट हमेशा बना रहे।
अपने कमर्शियल इंटरेस्ट को पूरा करने के लिए इन्होंने इंडिया की इकॉनमी को बर्बाद कर दिया। जब इंडिया में ये आए थे तो ये खाली ट्रेडिंग के पर्पज़ से आए थे। उस टाइम इंडिया काफ़ी अच्छे से फ्लरिश कर रहा था। इंडिया के पोर्ट्स बहुत संपन्न हुआ करते थे। इंडिया शिप बिल्डिंग में बहुत अच्छा था, जैसे हम पिछले वीडियोस में देख चुके हैं कि लेटर मुगल्स के टाइम पे इंडिया काफ़ी अच्छी स्टेट में था। पेजेंट की कंडीशन थोड़ी ख़राब थी, लेकिन हम अगर हैंडीक्राफ्ट की बात करें, हम ट्रेड की बात करें तो इंडिया के सामान की बहुत डिमांड हुआ करती थी फॉरेन के मार्केट में, जो कि ये ब्रिटिशर्स ने पूरी तरीके से बर्बाद कर दी। उन्होंने इंडिया के आर्ट को बर्बाद किया, इंडिया के टेक्सटाइल को बर्बाद किया, उसके बाद इंडिया को अपने सामान से भर दिया। इसी वजह से जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट था वो बढ़ने लगा। इन्होंने रूलर्स की ज़मीनें छीन ली, रूलर्स को उनकी गद्दियों से हटा दिया, उनके राज्यों को हड़प लिया। उसके अलावा इन्होंने ज़मींदारों से भी उनकी ज़मीनें कुछ छीनी। तो बहुत सारे कारण इनकी टैक्सेशन पॉलिसीज़, इनकी इकोनॉमिक पॉलिसीज़ ऐसी बनती गई, ऐसे कारण पाइल अप होते गए जो कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का रूप ले लेते हैं। उन कारणों में सबसे पहले हम देखेंगे कि ब्रिटिशर्स ने इंडिया के मार्केट को ब्रिटिश के जो रेडीमेड सामान होते हैं उनसे ला करके फ्लड कर दिया, भर दिया, और इंडिया के मार्केट को, इंडिया की जो इकॉनमी थी, जो हैंडीक्राफ्ट का मार्केट था, उसे पूरी तरीके से बर्बाद कर दिया था। तो भारतीय बाज़ार को ब्रिटिश सामानों से भरकर भारतीय बाज़ार को इन्होंने नष्ट कर दिया, जो इंडिया का इंडिजिनस मार्केट था। उसके बाद इनकी अत्यधिक कराधान नीतियाँ और राजस्व बंदोबस्त किसानों की भूमि के छीनने का कारण बने। तो किसानों उस पर बहुत ज़्यादा ये टैक्स लिया करते थे। देखिए, जब इन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन संभाला, पुलिस आई, जुडिशरी आई, तो अब इनके ऊपर बोझ आ गया कि इनको जो इनके ऑफिशियल्स हैं उन्हें पैसे भी देने हैं, सैलरीज देनी है, तो अब ये पैसा कहाँ से लाएंगे? तो ये ट्रेडिंग कंपनी है, ये कोई अपने मुनाफे में से तो पैसा देगी नहीं। तो इन्होंने सीधा बर्डन डालना शुरू कर दिया पेजेंट के ऊपर। इन्होंने बहुत ज़्यादा एग्जॉर्बिटेंट अमाउंट में इन्होंने टैक्स लेना शुरू कर दिया पेजेंट से, चाहे फेमाइन आए, चाहे कुछ भी हो जाए, अकाल पड़ जाए, इनके टैक्सेस में किसी तरीके कमी नहीं आती थी। अब जितना इन्होंने रेट फिक्स कर दिया उतना टैक्स लेते थे, और अगर किसान टैक्स नहीं भर पाया तो उसकी ज़मीन उन्होंने छीन ली। तो अब जब ज़मीन छीन ली, उसके पास कुछ करने को नहीं है, वो पूरी तरीके से अनएम्प्लॉयड हो चुका है। इन्होंने हैंडीक्राफ्ट का मार्केट ख़राब करा तो आर्टिसंस भागे एग्रीकल्चर की तरफ। अब एग्रीकल्चर सेक्टर में इन्होंने क्या किया, ज़मीनें ही छीन ली, तो अब इंसान के पास कुछ भी करने को नहीं है, तो उसके अंदर एक आक्रोश भर गया। उसके अंदर जब ये आक्रोश भरा तो उसने समझ लिया मेरे पास कुछ भी खोने को नहीं है, तो चलो लड़ते हैं, हो सकता है लड़ने से कुछ हमें मिल जाए। तो धीरे धीरे करके रीजन पाइल अप ऐसे होते गए। उसके बाद कारण आते हैं कि शासकों की इन्होंने प्रदेश छीन लिए, इन्होंने शासकों को हटा दिया, राज्यों को हड़प लिया। तो उससे हुआ क्या, जो रूलर्स पेट्रोनाइज किया करते थे हैंडीक्राफ्ट्स को, जो संरक्षण देते थे कारीगरों को, अब उनके पास खुद के मेंटेनेंस के लिए पैसा नहीं था, बस उन्हें जो मेयर पेंशन मिला करती थी ईस्ट इंडिया कंपनी से, वो उसी पेंशन पे अपना गुजारा कर रहे थे। अब वो खुद का गुजारा करेंगे पेंशन से या फिर आर्टिसंस को पेट्रोनाइज करेंगे? तो उन्होंने धीरे धीरे कारीगरों को संरक्षण देना बंद कर दिया, उन्हें पेट्रोनाइज करना बंद कर दिया। तो कृषि भूमि पर दबाव बढ़ता गया, आर्टिसंस पेजेंट बनते गए। फिर इन्होंने ज़मींदारों को भी कम दमन नहीं किया था। ज़मींदार को माना जाता है कि ब्रिटिशर्स के लॉयलिस्ट हुआ करते थे ज़मींदार, लेकिन इन्होंने ये शर्तें भी रखी थी। ज़मींदारी सिस्टम जब इन्होंने लॉन्च किया तो ये शर्त रख दी कि अगर ज़मींदार जितनी राशि उनसे बोली गई है, जितना टैक्स मांगा गया है, ज़मींदार पेजेंट से लेकर के वो टैक्स देंगे। और इन केस अगर ज़मींदार कैपेबल नहीं है कि वो उतना पैसा जुटा के दे पाए तो उससे उसके ज़मींदारी राइट्स छीन लिए जाएँगे, किसी और को ज़मींदारी दे दी जाएगी। तो इस तरीके से इन्होंने सप्रेस करने की कोशिश की ज़मींदारों को भी। तो ज़मींदार एट द एंड क्या किया करते थे? पेजेंट को सप्रेस किया करते थे। तो जो एकदम लोवेस्ट क्लास था, जो कि पेजेंट होते हैं, वो सबसे ज़्यादा हम कह सकते हैं कि इससे इनकी इन सारी नीतियों से परेशान हो गए। तो उनके पास कुछ था ही नहीं खोने को, तो वो काफ़ी बड़ी संख्या में इस revolt में बढ़ कर के आगे आते हैं। कुछ ज़मींदार भी आगे आते हैं जिनकी ज़मींदारी छीन गई थी, वो शासक आगे आते हैं जिनके राज्य हड़प लिए गए थे, आर्टिसंस आगे आते हैं जिनके पास कुछ करने को नहीं था। तो एक तरीके से हम कह सकते हैं कि वो वर्ग इस पूरी क्रांति में सामने आया जिससे कुछ ना कुछ छिना था, जिसके पास अब खोने को ज़्यादा कुछ बचा नहीं था, तो उसने सोचा अब लड़के हो सकता है कुछ मिल ही जाए हमें। उसके बाद जो जो मिडिल क्लास एक बनाया था इन्होंने, एक सोसाइटी में एक मिडिल क्लास ब्रिटिशर्स ने क्रिएट किया था, वो मिडिल क्लास आगे नहीं आया। उसके अलावा जिन शासकों को इन्होंने काफ़ी अच्छी आ, हम कह सकते हैं ट्रीटमेंट दिया था, जिन्हें ये कंसीडर किया करते थे ब्रिटिशर्स को के अपने लॉयल कंसीडर किया करते थे, उन शासकों ने भी साथ नहीं दिया। इसके अलावा जो मर्चेंट्स थे, बिजनेसमैन हुआ करते थे, उन्होंने भी इस पूरी क्रांति में साथ नहीं दिया, ब्रिटिशर्स के लॉयल रहे। तो इस वजह से ये जो पूरा विद्रोह हम कह सकते हैं थोड़ा कमज़ोर था। अगर इन सारे वर्गों ने इस विद्रोह में साथ दिया होता तो हो सकता है यही हमारी इंडिपेंडेंस का कारण बन जाता। फिर इन राजनीतिक कारण हम देखें तो विद्रोह को जन्म देने वाले राजनीतिक कारणों में सबसे बड़े बड़े कारण हैं इनकी जो अपने क्षेत्र को विस्तार करने की नीतियाँ हुआ करती थी, जो इनके राज्य हड़प की नीतियाँ हुआ करती थी, अपनी टेरिटरीज बढ़ाते थे, अपने एडमिनिस्ट्रेशन को एक्सपेंड किया करते थे, जैसे कि सहायक गठबंधन यानी सब्सिडरी अलायंस की पॉलिसी थी इनकी, और डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स यानी हड़प की नीति थी, फिर प्रभावी नियंत्रण की नीति यानी कि पॉलिसी ऑफ इफेक्टिव कंट्रोल। तो इस तरीके की नीतियों ने ये पूरी तरीके से समाज में बात भर दी कि ब्रिटिशर्स हमारा कुछ अच्छा नहीं कर सकते हैं, अब टाइम आ गया है कि हम अपना आक्रोश दिखाएँ। वैसे हमने पिछले लेक्चर्स में देखा था कि किस तरीके से 1857 के पहले भी छोटे-छोटे रिवॉल्ट्स होते रहे थे अलग-अलग एरिया में अलग-अलग टाइम पे, पर वो बहुत लोकलाइज्ड हुआ करते थे। तो उनके कंपैरिजन में ये एक काफ़ी बड़े लेवल का revolt था। और हम देखेंगे कि जो इंडिया की नॉर्थ साइड की बेल्ट है, आप इधर से ले लें अगर ये दोआब वाला रीजन जैसे मेरठ से लेके यूपी तक, यहाँ पे ये revolt ज़्यादा इफेक्टिव दिखा। और इसका एक कारण अगर हम समझें तो ये एरिया जो इंडिया का नॉर्दर्न साइड वाला है, जो प्लेन का एरिया है, यहाँ पे किसान सबसे ज़्यादा हुआ करते थे। और जैसे हमने पहले आगे देखा है पिछली स्लाइड में कि किसानों के पास कुछ भी खोने को नहीं था, आर्टिसन बने किसान और किसानों से भी ज़मीनें छिन गईं। और ज़मींदार भी फिर यहाँ ही ज़्यादा होंगे इसी एरिया में, क्योंकि यहाँ पे किसानों की ज़मीन ज़्यादा है, यहाँ पे एग्रीकल्चर लैंड ज़्यादा है। तो इसलिए हम देखेंगे कि ये revolt का बाकी इंडिया में भी था, ये revolt देखा गया था, पर ये सबसे ज़्यादा एक्टिव देखने को मिलता है नॉर्दर्न साइड में। फिर उसके बाद एडमिनिस्ट्रेटिव कारण जो हम डिस्कस कर रहे हैं, उसमें दूसरा एडमिनिस्ट्रेटिव कारण ये है कि इन्होंने हिंदू प्रिंसेस को सक्सेशन का राइट नहीं दिया, जो कि दत्तक पुत्र हुआ करते थे राजाओं के, उन्हें उत्तराधिकार से वंचित कर दिया। इसके बाद इन्होंने आम लोगों के लिए किसी भी न्यायिक तंत्र की व्यवस्था नहीं की थी। अब जो जुडिशरी बन रही थी वो सिर्फ और सिर्फ ब्रिटिश ऑफिशियल्स जो थे या ब्रिटिश के जो कोलैबोरेटर्स थे, जो ब्रिटिशर्स के साथ काम किया करते थे, उन लोगों के लिए बन रही थी, वो उनके सिस्टम देखा करती थी, उनके लिए न्याय की व्यवस्था थी। लेकिन जो आम जनता थी उसके लिए कोई भी कानून नहीं था, उसके लिए कोई भी सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट नहीं था कि वो जा कर के वहाँ पे अपनी शिकायत दर्ज कर सके, वहाँ मुकदमा लड़ सके। तो कोई भी जस्ट जस्टिस देने की व्यवस्था नहीं की थी इन्होंने आम लोगों के लिए। तो जब उसे इंसाफ नहीं मिल सकेगा तो इंसान क्या करेगा, फिर वो विद्रोह ही करेगा। फिर था कंपनी के भ्रष्ट अधिकारी थे। तो इंडिया में जो आज भी करप्शन प्रिवलेंट है, ये then है हमें ब्रिटिशर्स की ही, करप्शन ब्रिटिशर्स ही लेकर के आए। हमारा जो इंडियन सिस्टम था वो करप्ट नहीं हुआ करता था, चाहे मुगल टाइम ले लें, चाहे हम एंशिएंट इंडिया ले लें, इस टाइम पे जो ऑफिशियल्स होते थे वो करप्ट हुआ करते थे, पर ऐसा करप्शन नहीं फैला था, इस तरह लेवल का करप्शन नहीं था जिस लेवल का करप्शन हमारी सोसाइटी में ब्रिटिशर्स लेकर के आए। और आज भी हमारे इंडिया में करप्शन इस लेवल तक फैला हुआ है कि अब बहुत मुश्किल है इसे जड़ से ख़त्म करना। फिर उसके बाद आता है तीसरा कारण, सोशियो रिलीजियस कॉजेस, सामाजिक धार्मिक कारण। तो हमने जैसे देखा था कि हमारा खोंड revolt हुआ था, इन्होंने जो ब्रिटिशर्स ने प्रैक्टिस पे बैन कर दिया था जो ह्यूमन सैक्रिफाइस थी, तो एक तरीके से ये जो मैटर्स, रिलीजियस मैटर्स हुआ करते थे उनमें इंटरफेयर करने लगे। तो, तो भले ही एक तरह से ब्रिटिशर्स ने अच्छाई के लिए काम किया, अब जैसे कि इन्होंने सती प्रथा, विधवा पुनर्विवाह, ये सब अच्छे काम किए हैं विलियम बेंटिक ने, लेकिन समाज ने इसका भी विद्रोह किया क्योंकि उनका ये कहना था कि ये बाहर की पावर, ये अंग्रेज़ आकर के हमें हमारा समाज चलाना क्यों सिखा रहे हैं। तो इस वजह से जो समाज का जो आ, हम कह सकते हैं जो पेट्रियार्कल हमारी सोसाइटी के जो ऑर्थोडॉक्स थिंकिंग वाले लोग थे, उन्हें ये बातें नहीं पसंद आई, तो उस एक सेक्शन ऑफ सोसाइटी ने भी विद्रोह किया।
उसके अलावा अंग्रेज़ ब्रिटिश ब्रिटिशर्स जो थे अंग्रेज़ जो थे वो इंडियंस को बहुत ही हीन भावना से देखा करते थे। आप ये समझ लीजिए कुछ ऐसी रोड हुआ करती थी जो अंग्रेज़ों के घर के आसपास के या उनके इलाके ऐसे हुआ करते थे जहाँ पे इंडियंस का उन रोड्स तक पे चलना बना था और अगर वो चलते थे तो उन्हें बहुत कड़ी सज़ा दी जाती थी। तो इंडिया में ही रह करके और ये इंडियन को ही इंडियन की चीज़ें नहीं यूज़ करने दिया करते थे, अपने आप को ही सुपीरियर माना करते थे, अपनी टीचिंग्स को, अपने लाइफस्टाइल को और ख़ुद को ही। ये वाइट और ब्लैक का कॉन्सेप्ट लेकर के चले आए थे, इंडियंस को हीन माना करते थे। तो ये सारे कारण सोसाइटी के कारण में हो जाएँगे। उसके बाद है जो मिशनरीज इंडिया में आ गई थी 1813 के चार्टर एक्ट के बाद, उन मिशनरीज में इंडिया में लार्ज स्केल पे कन्वर्जन करना स्टार्ट कर दिया। उन्होंने लोगों से कहा कि अगर आप ईसाई बन जाएँगे, आप क्रिश्चियनिटी को फॉलो करने लगेंगे तो आपको हम बेटर ट्रीटमेंट देंगे। जिस तरीके से ब्रिटिशर्स इंडियंस के साथ ख़राब बिहेव किया करते थे, तो उनसे कहा गया अगर आप मिशनरीज जो ने कहा उनसे कि अगर आप क्रिश्चियन बन जाएं, आप अपना धर्म परिवर्तन कर लें, तो फिर हम आपको ऐसा बुरा ट्रीटमेंट नहीं देंगे, आपको हम अच्छा कंसीडर करेंगे। इस वजह से लोगों ने इनकी दमनकारी नीतियों से बचने के लिए, इनकी ह्यूमिलिएशन से बचने के लिए एक मास लेवल पर इन्होंने कन्वर्जन किया। फिर इन्होंने मस्जिदों मंदिरों पर कर लगाना जब शुरू किया तो जो धार्मिक वर्ग था उसकी भी भावनाओं को ठेस पहुंचा, तो वो भी विद्रोह में आगे आया। फिर इन्होंने रिलीजियस डिसेबिलिटी एक्ट लाया अठारह में, यानी धार्मिक विकलांगता अधिनियम लाया अठारह सौ छप्पन में। और इसमें यह कहा गया था कि अगर कोई लड़का या लड़की धर्म बदलती है, उस टाइम पे तो खैर बात पुत्र की ही की जाती थी, तब लड़कियों को प्रॉपर्टी के राइट्स नहीं थे, तो ये था कि अगर कोई पुत्र धर्म बदलता है तो उसे पिता की संपत्ति से वंचित नहीं किया जाएगा। तो ये भी होगा कि ये एक तरीके से प्रोवोक कर रहे हैं धर्म बदलने को, ये एक धर्म बदलवाना चाह रहे हैं। तो जो धर्म के नाम पे हमेशा से लोग उग्र होते आ रहे हैं और इस टाइम पे भी जो धार्मिक वर्ग था, जो धर्म में बहुत ज़्यादा मानता था, वो वर्ग सामने आता है और विद्रोह करता है। उसके बाद जो इंडिया के बाहर घटनाएं हो रही थी उनका भी प्रभाव देखने को मिलता है। जो बाहर जैसे अफ, अफगान युद्ध हुआ उसमें अंग्रेज़ों की हार हुई, फिर पंजाब से जो युद्ध हुआ उसमें भी अंग्रेज़ हारे, क्रीमियन युद्ध हुआ जो टर्की के साथ, उसमें भी अंग्रेज़ों की हार हुई। तो एक ये इल्यूजन था, ये भ्रम था, इसे तोड़ दिया इन सारे युद्धों ने कि अंग्रेज़ों को कोई हरा नहीं सकता है। जब ये इन युद्धों की खबरें इंडिया तक पहुंची तो ये समझ में आया कि हाँ, अंग्रेज़ भी हराए जा सकते हैं। तो एक मोटिवेशन मिला लोगों को कि हम अब आगे बढ़ करके अंग्रेज़ों को हराने की एटलीस्ट कोशिश तो कर सकते हैं।
उसके बाद आता है सिपाहियों में असंतोष। तो सिपाहियों में आपने मंगल पांडे का विद्रोह सुना होगा। मंगल पांडे ने अपनी जो इन्फेंट्री थी उसमें विद्रोह किया था, तो सिपाहियों का भी विद्रोह एक टाइम से धीरे धीरे करके फिर चालू हो गया था। और सिपाहियों के असंतोष के प्रमुख कारण थे कि उन्हें उनके जो धार्मिक सिंबल्स होते हैं उन्हें नहीं पहनने दिया जाता था। अब जैसे हिंदूज होंगे, कोई तो हो सकता है वो ओम को धारण करें, कोई मुस्लिम है तो वो ताबीज़ पहन सकते हैं, और जो सिख हैं उनके अलग से रिलीजियस सिंबल होते हैं। तो ये जो इंडियंस थे उनको अपने रिलीजियस सिंबल्स नहीं रखने देते थे, तो एक ये विद्रोह का कारण बना। उसके अलावा इंडिया में जो हिंदूज थे उनका ये मानना था कि अगर आपने समुद्र पार किया तो आपका धर्म भ्रष्ट हो गया, आप अपने धर्म से हट गए। और जब वॉर्स हुई थी तो इंडियंस को समुद्र पार करके, जो सोल्जर्स हुआ करते थे आर्मी में, उन्हें समुद्र पार करके जाना पड़ा। अब जब वो वहाँ गए और उसके बाद वो युद्ध के बाद इंडिया लौट करके आते हैं तो उनकी अपनी ही सोसाइटी, उनकी अपनी कास्ट उन्हें एक्सेप्ट करने से मना कर देती है, ये कह के कि तुम्हारा धर्म अब ख़त्म हो चुका है, तो तुम्हारा धर्म भ्रष्ट हो चुका है। उसके अलावा ये भी था कि जब अफ़गानिस्तान में मान लीजिए वॉर हुई, यहाँ से सिपाही गए, तो अब कोई ऐसा नहीं होता था कि जो एक ब्राह्मण है उसको बिना प्याज लहसुन का और बिना नॉनवेज का खाना दिया जाएगा। वो जैसा खाना वहाँ बन रहा है, अंग्रेज़ी सिपाही खा रहे हैं, वही खाना उन्हें खाना पड़ेगा। वो नॉनवेज हो सकता है, वो किसी भी जानवर का मीट हो सकता है, जो भी वहाँ पे प्रोवाइडेड होगा वो उन्हें खाना पड़ेगा। तो ये भी था कि उनका धर्म भ्रष्ट हो गया, उन्हें अपनी ही सोसाइटी ने, अपने ही लोगों ने अपनाने से मना कर दिया। तो सिपाहियों में आक्रोश आ गया कि हमने इनके लिए लड़ाई करी और हमने अपना सब कुछ खो दिया, हमने अपनी फैमिलीज तक खो दी। और एक और डिसकंटेंट का कारण ये था कि ब्रिटिश सैनिकों को और भारतीय सैनिकों को अलग अलग ट्रीटमेंट मिलता था। ब्रिटिश सैनिक सुपीरियर माने जाते थे, जो ऊँची ऊँची पोस्ट होती थी उसमें खाली ब्रिटिशर्स को ही रखा जाता था, इंडियंस को खाली सूबेदार तक की पोस्ट में रखा जाता था। उससे काफ़ी ऊँची पोस्ट, किसी भी ऑफिशियल लेवल की पोस्ट इंडियंस को नहीं दी जाती थी। और जो सेम लेवल की पोस्ट होती थी उसमें भी जो वेतन और भत्ता होता था उसमें डिफरेंस होता था इंडियन और ब्रिटिशर्स की पोस्ट में। इसके अलावा एक ये अफवाह थी कि जो आ, सेना के लिए खाना बनता है उसके आटे में हड्डी की धूल मिलाई जा रही है, बोन डस्ट मिलाई जा रही है। उसके अलावा ये अफवाह भी आई थी कि कार्टेज में बीफ और पिग फैट मिलाया जा रहा है, यानी कि गाय की चर्बी और सुअर की चर्बी मिलाई जा रही है उसको ग्रीस करने के लिए, उसे चिकना करने के लिए। तो ये हिंदू और मुस्लिम दोनों की भावनाओं को ठेस पहुंचाई, तो जो हिंदू मुस्लिम दोनों सोल्जर्स थे उनमें आक्रोश आ गया। फिर हम क्वेश्चन के दूसरे पार्ट पर आएँगे कि कौन कौन से एरिया में कौन कौन से लीडर्स थे।
पर उससे पहले मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ कि स्टडी फॉर civil services के पेड ग्रुप्स स्टार्ट है। आप नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करके इन पेड ग्रुप्स के बारे में जानकारी ले सकते हैं। यहाँ पे आपको इन सारे वीडियोस की पीडीएफ प्रोवाइड कर दी जाएगी। इसके साथ ही साथ आपकी मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी कराई जाएगी, आपके आंसर्स को रिव्यू भी किया जाएगा। वन टू वन गाइडेंस के जरिए आपके सारे आंसर क्यूरीज को भी सॉल्व किया जाएगा और आपको बहुत सारा स्टडी मटेरियल भी प्रोवाइड किया जाएगा, जिससे आपकी प्रिपरेशन अनदर लेवल हो जाएगी। तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करें और ग्रुप्स को ज़रूर ज्वाइन करें। तो अब हम अपने क्वेश्चन के अगले पार्ट पर आएंगे और बताएंगे कि 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ में विद्रोह छिड़ गया और सिपाहियों के समूह ने दिल्ली की ओर प्रस्थान किया। और दिल्ली जा करके उन्होंने जो मुगल एम्परर थे जिनको अंग्रेज़ों ने हटा दिया था, बहादुर शाह जफर टू, बहादुर शाह टू यानी बहादुर शाह जफर, इनको इन्होंने जा करके सारे सिपाहियों ने मोटिवेट किया कि आप हमारे लीडर बने, आप ही हमारे बादशाह हैं। और उन्होंने शुरुआत में तो कहा कि अब इतने वो बूढ़े हो चुके थे कि उनके अंदर किसी रिवॉल्ट को लीड करने की ताकत नहीं थी। तो उन्होंने कहा, पहले तो शुरुआत में उन्होंने मना कर दिया कि नहीं, इस रिवॉल्ट से वो कोई मतलब नहीं रखेंगे, पर फिर मोटिवेट करने के बाद उन्होंने कहा ठीक है, लेकिन वो नॉमिनल हेड के तौर पे वो खड़े रहे कि अब वो नहीं लीड कर सकते तो वो नॉमिनल लीडर रहेंगे। और दिल्ली में उन्होंने लीडर उनके बखत खान को चुना। और उसके बाद अलग-अलग एरिया में कौन-कौन से अलग लीडर्स थे हम देखते हैं। तो अगर हम दिल्ली में देखें तो बखत खान थे, कानपुर में नाना साहेब थे, लखनऊ में बेगम हजरत महल थी, बरेली में खान बहादुर थे, बिहार में कुंवर सिंह थे, झांसी में रानी लक्ष्मीबाई थी और फैज़ाबाद में मौलवी अहमदुल्ला थे। तो ये नाम आपको बहुत अच्छे से याद कर लेने हैं क्योंकि प्रीलिम्स में ये नाम मैच द फॉलोइंग में अक्सर पूछ लिए जाते हैं। तो मैंने इनको हाईलाइट करके रखा है, आप दो तीन बार इन्हें रिवाइज कर लीजिएगा, इन्हें अलग से नोट कर लीजिएगा। अब हम आंसर को कंक्लूड करेंगे ये बताते हुए कि भले ही इस विद्रोह में बहुत बड़ी संख्या में जनता शामिल हुई थी, इसने ब्रिटिश साम्राज्य को इंडिया में गंभीर झटका दिया था, लेकिन ये विद्रोह अल्पकालीन था। जल्दी ही अंग्रेज़ों ने जितने भी राज्यों ने विद्रोह किया था एक एक करके उन पर कब्जा कर लिया और जो विद्रोह के कुछ नेता जो लीडर्स थे उनमें से कुछ की मृत्यु हो गई विद्रोह के समय पे और कुछ इंडिया छोड़ करके चले गए। जैसे कहते हैं कि बेगम हज़रत महल नेपाल चली गई, हमने देखा कि रानी लक्ष्मीबाई की डेथ हो गई, नाना साहिब की डेथ हो गई। तो ये सारे लीडर्स जो थे पूरा revolt लीडरलेस हो गया और धीरे धीरे करके अठारह सौ उनसठ के अंत तक भारत पर ब्रिटिश सत्ता पुनः स्थापित हो गई। लेकिन ये ब्रिटिश सत्ता स्थापित हुई थी। हम आगे देखेंगे जो कॉन्सिक्वेंसेस थे इस revolt के उसमें कि अठारह सौ अट्ठावन में ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल था वो पूरी तरीके से कम ख़त्म हो जाता है और फिर डायरेक्ट ब्रिटिश क्राउन यानी कि क्वीन विक्टोरिया इंडिया को एक एक्ट ला करके रूल करने लगती है। इंडिया डायरेक्ट उनके कंट्रोल के अंदर आ जाता है, जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।
तो इसी के साथ हमने देखा कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह क्यों हुआ था और किस रीजन में इसके कौन से लीडर्स थे। आगे आने वाले वीडियो में हम इसके कॉन्सिक्वेंसेस देखेंगे, यानी कि क्या-क्या फ़र्क पड़ा था था सोसाइटी पे, एडमिनिस्ट्रेशन पे, इनकी पॉलिसीज़ पे ब्रिटिशर्स की इस विद्रोह के बाद। बने रहिएगा चैनल के साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.